आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि bihar deled entrance exam 2023 की जो एडमिशन प्रक्रिया फर्स्ट लिस्ट की आपकी हो रही थी, उसकी तिथि जो है बढ़ा दी गई थी। 25 नवंबर तक आपके जो है फर्स्ट लिस्ट के एडमिशन प्रक्रिया होने वाले हैं। और जिन बच्चों का दिक्कत है, परेशानी है, उनके पास अभी भी 4 दिन वक्त है। आप लोग अपनी परेशानी को बोर्ड ऑफिस से सुधार करवाइए और एडमिशन करवा लीजिए, क्योंकि इसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। एक सवाल आप सभी लोगों के द्वारा जो है ज़्यादा पूछा जा रहा है कि जो बच्चे का फर्स्ट लिस्ट में नेम नहीं आया है उन बच्चों को एडिट करने का मौका कब मिलेगा, क्योंकि आप सभी लोगों को पहले वाली डेट के अनुसार जो है पता था कि आज आपको 21 और 22 तारीख को एडिट करने का मौका मिलेगा। तो आप लोगों का कॉल मैसेज बहुत ज्यादा आ रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि आपका डेट जो है चेंज हो चुका है। और यहाँ ध्यान दीजिएगा, सबसे पहली बड़ी बात तो ये है कि आपका जो है एडिट का एडिट कब से होगा, ये सवाल है। सवाल यहाँ पर एडिट कब से होगा ये तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन एडिट वही बच्चे कर सकते हैं जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट में, यानी कि फर्स्ट लिस्ट में उनका नाम जो है नहीं आया है। अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम जो है नहीं आया है तो आप जो है एडिट कर सकते हैं, कॉलेज को आगे पीछे जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, या आप कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम पुराना डेट की बात करेंगे, यहाँ पर 21 और 22 नवंबर जो देख रहे हैं, यह आपका जो है ओल्ड डेट था। ओल्ड डेट कहने का मतलब है कि पुराना डेट था जब आपका काउंसलिंग 18 नवंबर तक होने वाले थे, लेकिन अब आपके काउंसलिंग की तिथि बढ़ा दी गई है, तो जो आपके एडिट करने का मौका मिलेगा आप सभी लोगों को, तो न्यू डेट जो आपका एडिट करने का है वो आपका 27 से लेकर 28 नवंबर है। यानी कि आप जो है 27 तारीख को और 28 तारीख को जो है कॉलेज का एडिट कर सकते हैं। वैसे बच्चे जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट में नाम जो है नहीं आया है, तो आप लोगों को अभी वक्त कर इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि आपको 27 और 28 नवंबर को मिलेगा मौका। समझ गए? और बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सेकंड लिस्ट कब जारी होगा, तो देखिए सेकंड लिस्ट आपका जो जारी होगा वो आपका 2 दिसंबर 2023 को जारी होगा। यानी कि 2 दिसंबर 2023 को आपका जो है सेकंड लिस्ट जारी होगा और 4 तारीख को लेकर, 4 से लेकर 6 के बीच आपका जो है दिसंबर में आपका एडमिशन होगा। क्या होगा आपका जो है एडमिशन होगा। तो यहाँ तक क्लियर है कि नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं है? मुझे लगता है कि आप मेरी बात समझ गए होंगे कि जो आपको एडिट करने का मौका है वो कब मिलेगा, 27 और 28 को मिलेगा और सेकंड लिस्ट आपका जो है 2 दिसंबर 2023 को जारी होगा। आशा करते हैं आप मेरी बात समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, धन्यवाद। ओके जी।